दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आप सभी को मैं बता देना चाहूंगा कि आर्टिस्ट लोगों का जिसका इंतजार होता है कि कब से आपका यूथ फेस्ट होगा, यूथ फेस्ट का डेट आ चुका है। इससे पहले बता दें, कोविड के काल के वजह से यूथ फेस्ट का ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज नहीं हो पाया था। आपको बता दें, कॉलेज लेवल पे भी नहीं हो पाया था, यूनिवर्सिटी लेवल पे भी नहीं हो पाया था और इंटर यूनिवर्सिटी लेवल पे भी, नेशनल लेवल पे भी नहीं हो पाया था। लेकिन इसका जो है डेट आप निकल चुका है। इसका क्या बेनिफिट है, कहां से किस लेवल तक आप जा सकते हो, क्या क्या इवेंट होती है, किस प्रोसेस से आप आगे बढ़ सकते हो, पूरा डिटेल में आपको बताने वाला हूं। आप वीडियो में बने रहेंगे, मैं आपको पूरा एक एक पॉइंट बताऊंगा, क्योंकि मैं इस पे ईस्ट जोनल तक पे participate करके आ चुका हूं इंटर यूनिवर्सिटी में। तो आपको मैं बताने वाला हूं कि कहां से कहां तक आप पहुंच सकते हो। आप, आपके पास इंटर यूनिवर्सिटी जिसका होता है कि उम्मीद होता है कि ये बहुत लोग सपना देखते हैं कि मैं जा करके यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट करूं, आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है। अब मौका का आप चौका मारिए, कैसे मारते हैं उसका डिटेल मैं आपको यहाँ से देने वाला हूं। तो सबसे पहली बात मैं बात करने वाला हूं, मारवाड़ी कॉलेज में यूथ फेस्ट होने वाला है जिसमें आपका सिलेक्शन होगा। मारवाड़ी कॉलेज कॉलेज में जो है डेट निकल चुका है। डेट आपका कब कब होगा, इक्कीस और 22 दिसंबर 2022 को, मतलब कि जस्ट आने वाला इक्कीस बाईस को आपका वहां पर यूथ फेस्ट होगा Marwari College Ranchi में। अब इसमें क्या क्या है, जो इवेंट है वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा अभी कुछ देर के बाद। मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके भी दिखाऊंगा क्या क्या है उसमें सारा चीज। और आपको बता दूं इसमें क्या है, इसका फायदा क्या है। आप इसमें participate करोगे, आपको फर्स्ट आना है, कभी भी मत सोचना कि सेकेंड आना है, थर्ड आना है। अगर आप फर्स्ट आते हो तभी आप सेलेक्ट हो पाओगे, क्योंकि यूथ फेस्ट में यहाँ पर जो मारवाड़ी कॉलेज यूथ फेस्ट होगा उसमें जो विनर रहेंगे, जो फर्स्ट आएंगे सारे इवेंट के, जितने भी इवेंट है सबके जो फर्स्ट आएंगे उसके जो विनर्स होंगे उसको मौका मिलेगा इंटर कॉलेज यूथ फेस्ट में participate करने का। आपका एक रुपया भी इन्वेस्ट नहीं होगा, कॉलेज इसका पूरा पैसा उठाएगा, कॉलेज के थ्रू से सारा इसका फंडिंग होती है, ये कॉलेज लेवल की है। आपको बता दें इसमें देखिए 40 लोगों का सिलेक्शन होगा, उससे ज्यादा सिलेक्शन नहीं हो सकता है। उसका जो रूल है 40 लोगों का, आप डायरेक्टर लेते हो या कंपनिस्ट लेते हो, सारा ले करके 40 लोगों का उसमें होगा। उसमें बता दें पंद्रह तो अप्रॉक्स पंद्रह सीट आपका थिएटर पे चले जाता है। मैं आपको बता देना चाहूंगा Marwari College Ranchi जो पिछले बार का यूथ फेस्ट जो हुआ है उसका विनर रह चुका है, ऑल ओवर चैंपियन रह चुका है। और और आपको बता देना चाहेंगे अभी देखिए उसमें अगर आप participate करते हैं तो उसमें भी आप टीम के साथ में आपको जाना पड़ेगा। और इसमें देखिए वहां पर आपका ये हायरार्की में बता रहा हूं कि यहां पर आपका सिलेक्शन हुआ, 40 सिलेक्शन हुआ मारवाड़ी कॉलेज से जाकर के आप मारवाड़ी कॉलेज को लीड करोगे। अब वहां इंटर कॉलेज होगा, इंटर कॉलेज होगा कहने का मतलब है गोस्सनर कॉलेज, मारवाड़ी कॉलेज, Ranchi univer Ranchi women's college, Nirmala college, जितने भी कॉलेज हैं सब कॉलेज वहां पर अपना 40-40 का टीम लेकर के आएंगे, मतलब 40 स्टूडेंट का टीम लेकर के आएंगे। और जो आप वहां पर जाओगे, वहां जाने के बाद वहां जो कंपटीशन होगा, आपका जो यहाँ पर कंपटीशन हो रहा है सेम कंपटीशन वहां पे होगा। अब वहां पर हो गया कि आप कॉलेज के लिए लड़ोगे, अभी आप अपने डिपार्टमेंट के लिए खेल रहे थे, अब वहां पर कॉलेज के लिए खेलोगे। वहां पर अगर आपका सिलेक्शन होता है, अगर आप फर्स्ट करते हो तो वहां पर 40 लोगों का टीम बनाया जाएगा। वहां पे जो 40 लोगों का टीम बनता है वो यूनिवर्सिटी लेवल पे बनता है। मतलब कि आप समझ लो रांची यूनिवर्सिटी में 1,20,000 स्टूडेंट है, वो जो 40 बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है उसका जो फंडिंग होगा, सारा फंडिंग participate करना, आना जाना सारा रांची यूनिवर्सिटी उठाएगा। और आपको बता दें यहाँ पर जो सेलेक्ट 40 स्टूडेंट होंगे उनको क्या करा जाएगा कि वो यहाँ से east zonal, national east zonal youth festival में participate करेंगे। ईस्ट जोन के जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं उस पर जा करके आप participate करेंगे। रांची यूनिवर्सिटी में 1,20,000 स्टूडेंट है, आपके पास मौका है, उसमें से 40 में आप भी शामिल हो सकते हो। बस आपको दो मौका है, कॉलेज में फर्स्ट आओ और जा करके इंटर कॉलेज में फर्स्ट आओ, दोनों में फर्स्ट आए आप इंटर यूनिवर्सिटी खेल सकते हो ईस्ट जोनल पे। वहां पर अगर आपका सिलेक्शन होता है तो डायरेक्टली आप नेशनल लेवल पे चले जाओगे। ये होता है पूरा हायरार्की। और इसमें क्या-क्या इवेंट है, अभी मारवाड़ी कॉलेज में क्या-क्या इवेंट होने वाला है इसका भी डिटेल मैं आपको बता रहा हूं, आप अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। उससे पहले मैं आपको जो डेट है, डेट मैं बता दूं, जो रांची वुमेन्स कॉलेज इसका लीड करेगा इंटर यूनिवर्सिटी का, माफ कीजिएगा इंटर कॉलेज का, वो होगा आपका 16 से लेकर 22 जनवरी को। तो आपका प्रिपरेशन का अच्छा टाइम है। अभी आपका जो मारवाड़ी कॉलेज में यूथ फेस्ट होने वाला है इसका जो होगा इक्कीस बारह दो हजार इक्कीस से लेकर के बाईस बारह दो हजार इक्कीस, मतलब दो दिन है, दो दिन में आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन के लिए आपको क्या करना है, अपना जो पुराना सर्टिफिकेट जो होगा आपका, अगर आप थिएटर में होंगे या रंगोली में होंगे, उन पे जीते होंगे पहले कहीं का, उसका सर्टिफिकेट ले आइएगा। अपना आधार कार्ड, अपना पासपोर्ट साइज फोटो लेकर के, आपको आईडी कार्ड का फोटो लेकर के आपको क्या करना है, बॉयज सेक्शन में अगर आप हैं तो बॉयज सेक्शन में डॉक्टर अशोक कुमार महतो सर, और गर्ल्स सेक्शन में है तो प्रोफेसर महामणि कुमारी मैडम जो है टीआरएल डिपार्टमेंट के दोनों हैं, उनके पास जाकर के आपको दस्तावेज पेश करना है। उनके बाद उसके बाद में आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, उसमें सेलेक्ट होते हैं तो आप आगे जाइएगा। अभी मैं बताने वाला हूं कि कौन सा कौन सा इवेंट है, क्या क्या है, आप अंत तक वीडियो में बने रहिए। और जो अगर मेरे चैनल पे Subscribe नहीं किए हैं आप Subscribe कर लो, हर तरह का इवेंट आपको इस पे मिलने वाला है। तो दोस्तों देखिए, जो नोटिस, ऑफिशियल नोटिस निकल कर के आया है मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट में भी आपको मिल जाएगा। आपको बता देना चाहेंगे, देखिए मारवाड़ी कॉलेज में जो आ, जितने भी स्टूडेंट हैं बस उन्हीं के लिए है, जो आप पास आउट हो चुके हैं उनके लिए नहीं है। और ये जो यूथ फेस्टिवल होने वाला है, युवा महोत्सव इक्कीस को होगा और बाईस दिसंबर को होगा। तो इसमें डायरेक्टली लिखा हुआ है कि जितने भी लोग स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, पुरुष विभाग महिला विभाग के हैं, आप क्या करेंगे, पुरुष विभाग में अशोक कुमार माथो सर और महिला विभाग में प्रोफेसर महामनी कुमारी मैडम को आपको दस्तावेज देना है। उसके बाद में इसमें ये इवेंट क्या क्या है, चलिए मैं इवेंट के बारे में डिस्कशन कर लूँ कि आपको किसमें किसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। लिटरेरी इवेंट जो है उसमें क्विज कंपटीशन है, एलोकेशन है और डिबेट है। ये तीन होते हैं जो लिटरेरी इवेंट है। इस पर आप इंडिविजुअली पार्टिसिपेट कर सकते हो। क्विज में आपका यहाँ पर कॉलेज के लेवल पर एक ग्रुप बनेगा, वो क्विज के लिए होगा, लेकिन अभी आप इंडिविजुअली इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। डिबेट है, एलोकेशन है, थिएटर इवेंट, थिएटर इवेंट में आपका माइम है, स्किट है, वन एक्ट प्ले है। तो कोशिश कीजिएगा जो भी टीम बनाते हैं तीनों चीज़ कवर कीजिए। अगर तीनों चीज़ कवर करते हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का होता है। मतलब कि स्किट भी कर लीजिए, स्किट आपका दस मिनट का होता है, वन एक्ट प्ले कीजिए जो पैंतालीस मिनट का होता है। वहीं माइम आप कीजिएगा, माइम आपका छः से सात, छः मिनट के आसपास का होता है। वहीं आपको बता दें फाइन आर्ट्स, फाइन आर्ट्स में आप क्या क्या कर सकते हैं, poster making, on the spot painting, collage making, rangoli making competition, clay modelling, मिट्टी से जो बनाते हैं मॉडल वो हो गया, ऑन the spot photography सबसे इजी है ऑन the spot, लेकिन सबसे हार्ड भी है। उसके बाद आपको बता दें चौथा है जो है फोक डांस, ट्राइबल डांस, ये ग्रुप में होता है। वहीं सिंगिंग प्लस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, आपका जो आप गाना गाते हैं और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो आप एक आर्टिफिशियल बनता है, मतलब एक अपने से बना करके आप उसमें जा सकते हैं, या आर्टिकल आप म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट अपना भी ला करके सिंगिंग कर सकते हैं। वहीं पर फिर आते हैं म्यूजिक इवेंट्स में, जिसमें आपका होगा क्लासिकल वोकल सोलो हिंदुस्तानी और कर्नाटकी में, क्लासिकल इंस्ट्रूमेंटल सोलो, इसमें आप प्रिकॉशन और नॉन प्रिकॉशंस भी आ सकती है, light vocal Indian, western vocal solo, group group sound Indian, group sound western, classical instrument instrumental western solo. ये जो इवेंट है ये सारा इवेंट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये इवेंट आपको दिया गया है। यहाँ से सिलेक्शन अगर आप फर्स्ट आप आते हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड को तो अवार्ड मिलेगा ही। अगर आप फर्स्ट आते हो तो फिर आप इंटर यूनिवर्स इंटर, इंटर कॉलेज में जाओगे, इंटर कॉलेज में फर्स्ट आते हो तो आप इंटर यूनिवर्सिटी लेवल पे जाओगे। ये आपका है पूरा प्रोसेस। और किसी को डाउट होती है तो आप कमेंट लाइक करके, लाइक करके तो बताइए, आप कमेंट करके बताइए कि क्या समस्या हो रही है, किसमें आपको डाउट हो रहा है। मैं पूरी तरह से हेल्प करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं आपका सीनियर भी रह चुका हूं और इसमें मैं पार्टिसिपेट ऑलरेडी कर चुका हूं। और मारवाड़ी कॉलेज पिछले बार यूथ फेस्ट का ऑल ओवर चैंपियन था, और आप जितने भी आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे आपसे भी कोशिश होगी और दुआ होगा कि आप भी जीत के आए और जीत का सिलसिला बरकरार रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।